Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूँगी, चैनल पर पहली बार आए तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और ये रीडिंग Timeless है, सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है, मैरिड अनमैरिड के लिए और मेल फीमेल दोनों के लिए। ओके, टॉपिक है गाइस कि आपका पार्टनर अभी आपको क्या बताना चाहता है, अपने से रिलेटेड क्या बताना चाहता है। Let's see. Please guide कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स को अभी क्या बताना चाहते हैं, please guide me. Garden, commitment, divine masculine, dating, connection, divine feminine. Oh my god, wow. Okay, यहाँ पर कुछ लोग स्पिरिचुअल कनेक्शंस, जिनके कुछ लोगों के स्पिरिचुअल कनेक्शन है। ओके, कार्ड है divine masculine and divine feminine का। डियर, नो डाउट कि आप दोनों काफ़ी अच्छी एनर्जी में हैं। जो डिवाइन फेमिनिन है तो डेफिनेटली डिवाइन मैस्कुलिन आपको कमिट ना करें, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। डिस्टॉर्टेड फेमिनिन को नहीं कमिट करते हैं, या फिर जो बहुत ज़्यादा ग्रीडी एनर्जी में होती है, या फिर बहुत ही ज़्यादा लालसा जिसको होती है, या जिसको बाकी चीज़ों से मतलब नहीं, वो जो कुछ भी करती है सिर्फ और सिर्फ डीएम के लिए करती है, ठीक है। इस तरीके की जो एनर्जी होती है सब डिस्टॉर्टेड फेमिनिन में होती है। डिवाइन फेमिनिन की जो एनर्जी है वो होती है अनकंडीशनल लव, सभी का भला चाहना, एक बैलेंस एनर्जी जहां पर आप किसी के पीछे नहीं पड़े हो, ठीक है। आप डिवाइन पर सरेंडर हो, हाँ आपकी इच्छा है, बट यस आप डिवाइन पर सरेंडर हो एंड आप डिवाइन की जजमेंट का वेट करते हो। आप उनकी लाइफ में मैच क्रिएट करने की कोशिश नहीं करते, किसी भी चीज़ का प्रेशर उनके ऊपर नहीं डालते, एक बैलेंस एनर्जी। तो ये जो एनर्जी होती है ये होती है डिवाइन फेमिनिन की एनर्जी, हर तरह से बैलेंस होती है। तो इनको कमिट ना करें डीएम, ऐसा हो ही नहीं सकता है। डिवाइन मैस्कुलिन एंड कमिटमेंट का कार्ड है।
ठीक है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर ये कहने के लिए तैयार है कि वो आपको कमिट करने के लिए तैयार है, ठीक है। उनको ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा इस वक्त में अट्रैक्ट कर रहा है और ये कनेक्शन उनके लिए उतना ही इम्पोर्टेंट बन गया है जितने आपके लिए रहा है, या फिर जितना आपने इस कनेक्शन के लिए अपने आप को चेंज किया है या फिर आपने चेज किया है, आपने जितनी इस कनेक्शन में चाहा है कि मुझे ये कनेक्शन मिले, मुझे मेरा पार्टनर मिले, आपने जितनी भी एफर्ट्स लिए हैं, वहां पर ये नजर आता है कि अब काम करने का टाइम जो है वो आपके डीएम का है, ठीक है। डीएफ को हमेशा ऐसा लगता है कि सारा काम मैंने किया है, ठीक है, मैंने इस कनेक्शन में ही सब कुछ किया है। आपका एक पार्ट, एक कहते हैं ना कि इस जर्नी में आपका सबका जो काम है वो बटा हुआ है। पहला काम आपके पास आता है जिसे हम इनर वर्क कहते हैं, जो आप करते हैं। दूसरा काम डीएम के पास आता है और तीसरा काम यूनिवर्स का होता है। सब अपने अपने रोल को बहुत अच्छे से प्ले करते हैं, अगर आप अपने रोल को बहुत अच्छे से प्ले करते हैं तो फर्स्ट पार्ट में आप काम करते हो, सेकंड पार्ट में डीएम काम करते हैं, फिर उनका काम स्टार्ट होता है कि अब भाई आपकी बारी है स्ट्रेंथ बनाने की। तो यहाँ पर ये नजर आता है कि जो डीएफ की एनर्जी में है वो डीएम उनको कमिट करने के बारे में यहाँ मैसेज दे रहे हैं। तो यहाँ पर strong energy, high vibration energy है, ठीक है, और हाई लेवल ऑफ सोलमेट्स या फिर उनके लिए ये एनर्जी स्ट्रांगली निकल कर आ रही है। और यहाँ पर ये भी नजर आता है कि कनेक्शन बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग हो के आ गया, बहुत ही ज्यादा। एंड गार्डन की एनर्जी दिखा रही है कि मतलब ये कनेक्शन एक तरीके से एक नए स्तर पर जाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है, मतलब मैरिज होने के लिए एक इस कनेक्शन का एक लेवल ऊपर जाने के लिए तैयार है। यहाँ पर ये मुझे नजर आ रहा है, मतलब यहाँ पर ऐसा नजर आता है जैसे आप दोनों ही एक साथ जैसे अवेकन हुए हैं या फिर एक साथ ही कनेक्शन में आगे बढ़े हैं, ठीक है। और यहाँ पर जिस जिस तरीके से आपने काम किया उस तरीके से वहां भी काफी सारे चेंजेस होते चले गए, होते चले गए, होते चले गए। तो यहाँ पर वो भी जैसे तैयार है। जैसे कुछ लोगों को ऐसा हो सकता है कि शायद ये लगता हो कि पता नहीं कितना तैयार है या क्या है। तो यहाँ पर डीएफ अगर है तो डीएम ही है, मतलब डिवाइन फेमिनिन है तो फिर डिवाइन मैस्कुलिन है, और डिस्टॉर्टेड फेमिनिन है तो फिर डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन भी होता है। और आप में से काफी सारे लोग इस एनर्जी में भी होने चाहिए, ठीक है। ऐसे बहुत सारे लोगों का सवाल आ सकता है कि हम कैसे माने कि हम इस एनर्जी में हैं। आप खुश होंगे अपनी लाइफ में, एंजॉय कर रहे होंगे, आपकी लाइफ में पीस होगा, आपको किसी के साथ शिकायतें नहीं होंगी, आप बहुत ज़्यादा ग्रीडी एनर्जी में नहीं होंगे, आपको बहुत बहुत कम चीज़ों से अटैचमेंट होगी, मतलब अटैचमेंट आपके पास वैसी अटैचमेंट नहीं होगी कि ये छूट जाएगा वो छूट जाएगा। एंड आप अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, अपनी क्रिएटिव साइड पर बहुत वर्क कर रहे होंगे और सोल पर्पस कर रहे होंगे अपना, और अपनी लाइफ में अपनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को बराबर से उठा रहे होंगे। अपनी लाइफ में जितने भी आपको मतलब रिश्ते मिले हुए हैं या जो भी काम आपको मिले हुए हैं उन सबको आप इक्वली इंपॉर्टेंस दे रहे होंगे। यानी कि पूरा माइंड पर आप अच्छा काम कर रहे होगे, बॉडी पर अच्छा काम कर रहे होगे, सोल पर, उसके बाद फैमिली मेम्बर्स जो भी आपको मिले सबके साथ इक्वली बैलेंस। किसी एक इंसान पर आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड बिल्कुल नहीं होंगे, स्पेशली आपके डीएम, ठीक है ना। आप उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रहे होगे, ना ही आप उनको बहुत ज़्यादा चेस कर रहे होगे, ना ही आप उनको बहुत परेशान कर रहे होगे, ना ही आप उन्हें ईगो दिखा रहे होगे, ना ही आपके मन में ये चल रहा होगा कि अरे तुम्हें तो पता चलेगा भी क्या करना क्या, मतलब एक ईगो आ जाता है ना, एक स्पिरिचुअल ईगो भी आ जाता है बहुत सारे लोगों में जो काम करने के बाद कि अब तुम्हें भी वही सब करना पड़ेगा, एक मतलब एनर्जी होती है कि तुम्हें भी वही सब झेलना पड़ेगा, तुम्हें भी उस चीज़ से निकलना पड़ेगा। तो आप ब्लेसिंग्स दे रहे हो, ठीक है। आपके अंदर किसी भी तरीके का ईगो नहीं है, ना ही आप उनके किसी चीज़ को लेकर ऐसा सोचते हो इसको भी तकलीफ मिलेगी, इसका भी बुरा होगा, मतलब ये बिल्कुल डिस्टॉर्टेड फैमिली के गुण होते हैं, डीएफ के नहीं होते हैं ये, ठीक है। और ये तो मांग भी नहीं रखती परमात्मा के सामने कि मुझे ये चाहिए या वो चाहिए, ठीक है। डीएफ अगर है तो उसकी बिन मांगे सारी मुरादें पूरी होती हैं, ठीक है। मांगने का काम डिस्टॉर्टेड फेमिनिन करती है। डिवाइन फेमिनिन इतनी ज़्यादा सरेंडर होती है कि वो अपना सिर्फ काम करती है और बिना मांगे ईश्वर को जो जो उसके लिए सही लगता है वो सब कुछ देते चले आते हैं, ठीक है। मतलब एक स्ट्रॉन्ग डिवाइन एनर्जी की रीडिंग है ये। तो यहाँ पर आप सोच लीजिए अगर आप कितनी पावर में हैं तो आपका जो भी काउंटर पार्ट है वो क्यों नहीं होगा पावर में, ये आपके पार्टनर आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये रीडिंग बहुत हाई वाइब्रेशनल एनर्जी है, ठीक है। तो ईगो माइंडसेट के लोग जो भी यहाँ पर रीडिंग को देख रहे हैं उनसे शायद ये रीडिंग रेजोनेट अभी नहीं करेगी। <clears throat> Door to spirit, angel of strength, healer of the ages, attachment, thinking man, world, all tied up and deceit, anxiety. आपके जो पार्टनर हैं वो आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि स्पिरिट वर्ल्ड से बहुत स्ट्रांगली कनेक्टेड है और नीचे थिंकिंग मैन का कार्ड है। सो जैसे आप जब हर्मिट में होते हैं तो आपको बहुत सारे साइन, सिग्नल्स, आपको बहुत सारी गाइडेंस आती है और अगर आप किसी स्पिरिचुअल जर्नी का पार्ट है तो पूरी की पूरी गाइडेड जर्नी है। इंसान बाहर भागता है देखने के लिए, चीज़ों को सुनने के लिए, क्योंकि उसको अपने इंट्यूशंस पर भरोसा नहीं होता है। अदरवाइज स्पिरिट्स इतने ज़्यादा मौजूद होते हैं आपके आसपास कि आपके सोचते ही आपके आसपास हलचल होती है। मतलब आपके दिमाग में एक थॉट चलेगा और उससे रिलेटेड आपको या तो तुरंत नंबर दिख जाएगा कोई ना कोई, या फिर उससे रिलेटेड आपको कोई बात सुनाई दे जाएगी, या फिर कुछ ना कुछ आपके आसपास हलचल होगी, जैसे किसी चीज़ का गिर जाना, ठीक है, या फिर मतलब आपको कुछ ना कुछ ऐसा पता चलेगा कि मैं कुछ गलत सोच रहा था। कई बार तो ऐसा होता है जैसे मान लीजिए आप चल रहे हैं, ठीक है, और सडनली आपके माइंड में कोई गलत थॉट चल रहा है, तो पता चले आपके पैर में इतनी बुरी तरीके से चोट लगेगी या फिर कहीं पर आपका हाथ लग जाएगा तो आपको लग जाएगी, मतलब वो एक इशारा होता है कि आप एक गलत थॉट क्रिएट कर रहे थे। इतना भी होता है, इतनी स्ट्रॉन्ग अगर आपकी इंट्यूशंस काम करते हैं तो इतनी स्ट्रॉन्ग गाइडेंस आती है और इतना तेजी से आप पकड़ पाते हैं, ठीक है। मतलब अगर आप किसी के बारे में बहुत गुस्से में हैं और बहुत गलत सोच रहे हैं और आप मतलब जब डिस्टॉर्टेड एनर्जी में होते हैं और <laughs> अगर आप सोचते सोचते गुस्से में जा रहे हैं तो पता चले पैर में इतनी तेजी से चोट लगेगी या फिर कहीं पर बहुत तेजी से हाथ घल गया आपका, मतलब वो एक इशारा होता है कि आप एक गलत थॉट क्रिएट कर रहे हैं, आप किसी के बारे में बहुत गलत सोच रहे हैं। तो जब आप स्पिरिट से स्ट्रांगली कनेक्टेड होते हैं तो आपकी जो ये सोचने की जो एक होती है ना कि आप बहुत ज्यादा सोच रहे हैं, ओवर थिंकिंग कम हो जाती है, स्ट्रेस रिलीज होता है, एंजाइटी इश्यूज कम होते हैं। तो यहाँ पर आपके पार्टनर स्पिरिट से बहुत कनेक्टेड नजर आ रहे हैं, तो वो मैसेज दे रहे हैं कि पूरी गाइडेंस आ रही है इस पर्सन को और इसी वजह से ये पर्सन इस कनेक्शन पर बहुत ध्यान दे पा रहे हैं। इस पर्सन की स्ट्रेंथ भी निकल कर आ रही है जो दुनिया ने शायद अभी तक नहीं देखी है, जो उनकी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ है। तो स्पिरिचुअली मैंने भी बताया कि स्पिरिचुअली सभी लोग काफी स्ट्रेंथ में होते हैं। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ जिसे हम कहते हैं सोल की स्ट्रेंथ, वो काफी सारे लोगों में होती है, लेकिन हम उस स्ट्रेंथ को बाहर नहीं निकालते क्योंकि हमारे अंदर उसके ऊपर बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे फियर, डर अगर है तो स्ट्रेंथ नहीं बना सकता इंसान। डर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। डर अगर आपके जिंदगी में है तो ये कभी आपको अपने मन की नहीं करने देगा, कभी आपको वो नहीं बनने देगा जो आप हैं, ये कभी आपको सही नहीं करने देगा और ये कभी आपको स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ भी नहीं बनाने देगा। ये मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। इसके बाद है healer of the ages and all tied up. ये दोनों कार्ड इस तरीके की बात कर रहे हैं, healer of the ages and all tied up, कि अगर आप हील हैं, ठीक है, आपका पार्टनर अगर हील है और आप दोनों हील हैं, तो आपके अब आपको ऐसा नहीं लगता होगा कि मैं किसी चीज से बंधा हुआ हूँ या फिर कोई चीज मुझसे बंधी हुई है। ये सबसे बड़ी खासियत होती है हीलिंग की। आपका पर्सन ये मैसेज देने की कोशिश कर रहा है कि अगर आप दोनों से, अगर आप दोनों कहते हैं कि हम हील हैं, हील होने का मतलब है कि आपके कोई भी ऐसे अब आपकी लाइफ में कोई भी ऐसी चीज नहीं होगी जिससे आपको ऐसा लगे कि मैं इससे बंधा हुआ हूँ या बंधी हुई हूँ, या फिर मतलब इस जर्नी में भी अगर आप इस जर्नी में ना, तो ये भी जर्नी भी आपको बंधन नहीं लगती, क्योंकि आपका जो फोकस है वो रिजल्ट पर होता ही नहीं है कि इसका एंड रिजल्ट क्या आना है। तो जिनका एंड रिजल्ट पर फोकस नहीं होता उन्हें एक जर्नी भी बंधन नहीं लगती और उन्हें कुछ भी बंधन नहीं लगता ऐसा। यहाँ पे वो फ्री जीते हैं, बिल्कुल उस रेनबो रिवाइवर कार्ड की तरह। तो आपके पार्टनर भी ये हीलिंग का मैसेज दे रहे हैं कि अब उन्हें ज्यादा चीजें बंधन नहीं लगती, या फिर उन्हें ऐसा नहीं लगता कि कोई उनको बांध कर रखे है।
या कोई उनको अपने हिसाब से चला रहा है। अटैचमेंट एंड डिसीट, देखिए ये दोनों चीज़ें बहुत मुश्किल होती हैं। अटैचमेंट बहुत मुश्किल होती है एंड डिसीट कार्ड है। देखिए जब तक आपको किसी चीज़ से अटैचमेंट है, ये आपको गलत करने पर मतलब प्रेरित करता है या फिर आपको सही डिसीजन नहीं लेने देता है, ठीक है। अटैचमेंट जो होती है इसमें हम कहते हैं मोह है। अगर किसी चीज़ का मोह आपको ज़्यादा है तो आप उसके लिए सब कुछ करते हो और आपके माइंड ना अलग अलग तरीके के आपको मतलब तरीके देता है उस चीज़ को अचीव करने के लिए, शॉर्टकट्स लगाता है। तो ये आपकी लाइफ में एक नेगेटिविटी को क्रिएट कर देती है। आपका पार्टनर मैसेज दे रहा है कि इस तरीके के अटैचमेंट्स को ये रिलीज कर रहे हैं जो इनको पूरी तरीके से अभी तक विक्टिम बनाए हुए थे। और विक्टिम बनाए हुए थे मतलब एक तरीके से अपने आप को ये विक्टिम समझ रहे थे या फिर ये किसी को विक्टिम बनाने की कोशिश कर रहे थे। तो ये सारे काम जो आपके पार्टनर ने किए हैं वो अटैचमेंट में आकर किए हैं, किसी के अटैचमेंट में, मोह में आकर किए हैं। लेकिन आपके पार्टनर इन सारी चीज़ों को भी रिलीज कर रहे हैं। और आपके पार्टनर ने मुझे लगता है ज़्यादातर लोगों से कार्मिक कनेक्शंस बना रखे थे, अटैचमेंट्स बना रखे थे, तो वहाँ से भी रिलीज हो रहे हैं। काफ़ी हाई वाइब्रेशन एनर्जी है गाइस ये, मतलब हीलर ऑफ the ages का कार्ड ये बात कर रहा है कि जब आप अल्टीमेट हीलिंग में होते हैं तो आप ट्रिगर नहीं होते। जैसे बहुत सारे लोग रीडिंग को देखते हैं और जब वो अलग अलग रीडिंग सुनते हैं, जैसे बहुत लो वाइब्रेशनल रीडिंग उन्होंने सुन ली तो ट्रिगर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जब जब आप लाइफ में कोई भी रीडिंग सुनकर, से कुछ लोग कहते हैं कि हील होने के बाद टैरो रीडिंग नहीं सुननी चाहिए, हम तो कहते हैं टैरो इतना गजब का है कि टैरो ही आपको हील करता है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। जैसे अगर आपने टैरो रीडिंग सुनी और आपके सामने कोई ऐसी एनर्जी आई जो किसी और की जनरल रीडिंग सुनी आपने जो हो सकता है आपके साथ रेजोनेट ना कर रही हो, लेकिन उसको सुनकर भी आप ट्रिगर हो गए, या फिर कुछ ऐसा आपने सुन लिया कि आपका पार्टनर थर्ड पार्टी में है, खुश है, वो तो अभी उसकी लाइफ में बहुत तरक्की हो रही है, ये सारी चीज़ें सुनकर अगर आपको ट्रिगर हो रहा है, it means कि आप हील नहीं हैं, ठीक है, और आप डीएफसी एनर्जी से बहुत ज़्यादा दूर हैं। तो जब जब आप कोई भी कहीं से भी ट्रिगर हो रहे हैं, किसी रीडिंग को देखकर भी अगर आप ट्रिगर हो रहे हैं, बहुत सारे लोग जब ये सुन लेते हैं कि उनका पार्टनर लाइफ में अभी ग्रोथ कर रहा है और अपनी लाइफ में अभी खुश है, फिलहाल शांति से जी रहा है, बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में लिखते हैं कि वो ट्रिगर हो जाते हैं क्योंकि वो उनको खुश नहीं देखना चाहते, उन्हें लगता है हम सफरिंग में हैं तो ये पार्टनर भी सफरिंग में होना चाहिए। और जब वो सफरिंग सुनते हैं उनको खुशी मिलती है कि चलो हम सफर कर रहे हैं तो वो भी सफर ही कर रहा है। ये क्या है, ये एक तरीके की ग्रीडीनेस है। डीएफ ऐसा नहीं सोचती है, ठीक है। डीएफ फ्री छोड़ देती है पूरी तरीके से, सरेंडर मतलब जो मेरा है वो मुझे मिलेगा, मेरा काम है काम करने का, ठीक है। सो इस तरह की एनर्जी है। सो जितने लोग भी जिनको ये लगता है कि टैरो रीडिंग टैरो रीडिंग आपको बहुत अच्छे से हील करती है क्योंकि ये आपको ट्रिगर करती है, ये ट्रिगर भी करती है। अगर आप हील नहीं है तो टैरो रीडिंग भी आपको ट्रिगर करती है। कुछ ऐसे मैसेजेस निकल कर जब आते हैं, आप रीडिंग सुनते हो तो आपको ट्रिगर कर देती है, ठीक है। ऐसे कुछ लोग कहते हैं कि हमको समझ में नहीं आता कि आखिर सही क्या है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि आप अभी तक बाहर से ही जुड़े हुए हैं, अंदर से अभी तक एक भी बार आप जुड़े नहीं हैं, नहीं तो आपको समझ में आ रहा होता है। और अगर आप टैरो रीडिंग सुनकर अपने पार्टनर पर ट्रस्ट करने लगते हो, टैरो रीडिंग सुनकर कोई नेगेटिव एनर्जी सुनकर आप उन पर ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, इसका मतलब कि आपका ट्रस्ट अभी तक ट्रस्ट इशू हील नहीं है। तो आप ये चीज़ें जान सकते हो अगर आप खुद को ऑब्जर्व करते हो तो। ये यहाँ पर नजर आ रहा है। नेक्स्ट सेक्शन भी देख ही लेते हैं हम। पार्टनर नेक्स्ट सेक्शन क्या लेंगे? Deceptive and deception and envy, rejoice and celebration and authority. Okay, आपका पार्टनर जितने भी डिसेप्टिव एनर्जी थी इससे हटके हटेगा, ठीक है। और जहाँ पर जो भी थर्ड पार्टी है वो रिलीज होगी और आपके डिवाइन काउंटर पार्ट अथॉरिटी लेंगे। तो वो आपको ये मैसेज दे रहे हैं कि सारी डिसेप्टिव एनर्जी खत्म करके ही लौटूंगा या लौटूंगी, ठीक है। और उन सारी चीज़ों को हटाऊंगा या हटाऊंगी जो मैंने इंट्रोड्यूस की है, ठीक है। और मैं खुद, मतलब आपके पार्टनर जितनी चीज़ों को यहाँ बीच में लेकर आते हैं ना, उन सबको हटाने का काम आपके डीएम करते हैं। जैसे डीएफ को लगता है कि सारा इनर वर्क मैंने किया, सारी मेहनत मैंने की, उसी तरीके से ये उसका काम होता है। लेकिन जब डीएम का काम देते हैं परमात्मा तो उसके कहते हैं अब जितनी चीज़ों को तुमने इंट्रोड्यूस किया था उन सारी चीज़ों को हटाने का काम भी तुम ही करोगे। तो उनको भी अथॉरिटी हाथ में लेनी पड़ती है, फिर वो भी नहीं बच सकते, ऐसे डीएफ नहीं बच सकते, ऐसे डीएम भी नहीं बच सकते। तो ये खुद ही मैसेज दे रहे हैं। ओके, सो बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है, आप जरूर से क्लेम करें इस रीडिंग को एंड ये आपकी एनर्जी है। सो गाइज ये आपकी रीडिंग, I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई तो गाइज प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.